Hello friends, welcome to entgurgaon.com। मैं हूं doctor Manish Prakash, senior ENT consultant, Mayom hospital Gurgaon से। आज मैं आप लोगों से एक रेवोल्यूशनरी न्यू टेक्नोलॉजी के बारे में बात करूंगा जिसे कहते हैं एंडोस्कोपिक thyroidectomy. Thyroid gland हमारे गले में होने वाले gland का नाम है जिसको हम लोग घींगा gland कहते हैं। और अक्सर जिन पेशेंट्स को thyroid gland में गांठ वगैरह बन जाती है, इन पेशेंट्स को thyroid की गांठ को ऑपरेशन के द्वारा रिमूव करने की ज़रूरत पड़ती है। आमतौर पे इस ऑपरेशन को गले में चीरा लगा के किया जाता है और इस प्रोसेस को हम लोग thyroidectomy कहते हैं। जिन पेशेंट्स में गले में चीरा लगाना पड़ता है, कई बार उनको कोई परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, जैसे कि गले में निशान रह जाना या स्कारिंग हाइपरट्रॉफिक होना, और जिसके वजह से पेशेंट्स में इस तरह के ऑपरेशन को लेके थोड़ा सा डर बना रहता है। आजकल हमारे पास नया तरीका अवेलेबल है जिसके थ्रू हम एंडोस्कोपिक माने के बिना किसी निशान के इस ऑपरेशन को कर सकते हैं। एंडोस्कोपिक thyroidectomy में हम मुंह के अंदर के ज़रिए से एक रास्ता बनाते हैं इंसिजन देने के बाद, जिसको हम टनलिंग करके अपने गले में आते हैं और thyroid gland तक जो हमारे गले के निचले हिस्से में होता है वहाँ तक पहुँचते हैं। इसके बाद हम एक मुंह के अंदर से लैप्रोस्कोपिक surgery के पोर्ट्स डालते हैं, जिसमें एक सेंट्रल पोर्ट होता है जो कि 10 mm का होता है और दो साइड पोर्ट्स होते हैं जो कि 5-5 mm के होते हैं। इनके ज़रिए हम एक कैमरा डालते हैं जो हमें अंदर के स्ट्रक्चर्स को बहुत अच्छे से बड़ा करके स्क्रीन पे दिखाता है, और दोनों साइड पोर्ट्स से हम इंस्ट्रूमेंट्स डालते हैं जिसके द्वारा हम अंदर अपना ऑपरेशन करते हैं। इस ऑपरेशन में बहुत इम्पॉर्टेंट है हमारे पास एक एनर्जी सोर्स जो बिना किसी ब्लीडिंग के आने वाली ब्लड वेसल्स को सील करता जाता है और हमें gland में डिसेक्शन में मदद करता है, जिसके द्वारा हम बिना चीरा लगाए गले में वहाँ तक पहुँच के उस ऑपरेशन को कर पाते हैं और thyroid gland में होने वाली गांठ को वहाँ पे डिसेक्शन करने के बाद हम उसको मुंह के ज़रिए रास्ते से बाहर निकाल सकते हैं। इस ऑपरेशन के बाद हम मुंह के अंदर होठों के पास जो निशान आता है उसको हम स्टिच करके बंद कर देते हैं और एक हफ्ते से 10 दिन में वो घाव बहुत अच्छे से हील अप हो जाता है और हमारे गले में कोई भी निशान या कट का स्कार नहीं रह जाता है।
Female patients में या जो पेशेंट्स किसी आगे किसी फ़ौज में या फिर किसी उसमें जॉब में जाना चाहते हैं, उस तरह के पेशेंट्स के लिए ये surgery बहुत अच्छी है। और जितनी भी बिनाइन माने के नॉन कैंसरस कंडीशंस होती हैं उसके लिए ये surgery बहुत उपयुक्त है। कुछ पेशेंट्स जिनमें बहुत बड़ी गांठ हो या रसौली हो या cancer का शक हो, उस तरह की गांठ के लिए ये ऑपरेशन अभी सही नहीं मानते हैं हम लोग, और इस तरह के पेशेंट्स के लिए हम लोग ओपन thyroidectomy, जिसमें हम गले में चीरा लगा के उसको खोल के चेक करके निकालते हैं, वो ज़्यादा बेहतर surgery है। Thank you.